हेलो फ्रेंट स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल स्टार कस्टरी पे दोस्तों इस वीडियो में हमले करें आप सभी के लिए क्लास तेंद वालों के लिए यहां पर मैटिक बोड़ चात्रों के लिए मैथमेटिक स्गनित का एक और यहां पर वीडियो यह सारी कोशन पूछे हैं अगर आप सभी के लिए काफी में प्रेंट रहेंगे चैनल पर अगर नए है तो चैनल को जो सब्सक्राब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ताक अगर यहां पर लिए करते हैं वीडियो के डिस्क्राइट का लिंक मिल जाएगा जहां पर आप लोग को हर सब्सक्राइब करके शेर जरूर कर जेना और सभी छादर कोमेंट करके बताना कि किस तरह के और वीडियो देखना चाते हैं ठीक है चलिए अम लोग यहां पहला को सब्सक्राइब को होगा की डिट भी यहां चुका है यहां जाते हैं और आप सभी को एक्जाम का पैटर्ण भी पता होगा कि दोगों ने बिकलब के साथ अब आते हैं आपको सौ को संदिये जाएंगा जिसमें आपको पचास का ही जवाब देंती मतलब समजो ना भाई अ 95% बच्चे पास हो सकते हैं बिल्कुल आसान सौ में पचास अरे तीस तो आसानी लेक चलो चलो कोई बात ने पहला कोशने कि निम्लिकित में से कौन सा परमें है तो परमें संक्या हम लोग जानते हैं किसको बोलता है जिसको पी अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं और में कोई भी उभेनिस्ट गुनन खड़ नहीं हो है ना और जो रूट में यहां पर नहीं जैसे पाई अपर में है रूट सेवन अप पूर्ण वर्ग नहीं है यह देखो तो भाई यह भी अपरमें है लेकिन यह जो है सी रूट सो लगा क्या होता चार रूट 25 का पास तो च है क्योंकि यह पूर्ण वर्ग नहीं है रूट 5 का अगर मान निकालेंगे तो 2.236 का पता नहीं क्या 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 मतलब कभी भी कटेगा नहीं ठीक है आवेगे मैं बताऊंगा अपर में संख्या थर्ड नमर यदि A और B दो अभाद संख्या हो तो रूट अंडर A पलस रूट अंडर B जब पहले ही बता दिया गया है कि अभाद संख्या है तो अभाद संख्या हम किसको बोलते हैं बाई दो को बोलते हैं तीन को बोलते हैं पांच को बोलते हैं साथ को बोलते हैं ग्यारा को बोलते हैं तेरा को बोलते हैं सत्रा को बोलते हैं उनीस को बोलते है 23,ेखो ना, रूट अंडर 2 कोँ सी संख्य कहा है मतल़ सभी में एक sure लगा देंगे, मालो यह पूर्म वग है के पूर्म कहंं, तया कोई संख्या का की नि भी हो जाएगा का फिसलें कम संख्या है , इसलिए यही आद रखेएगा चले next question कि दो संख्याओं 100 और 190 के मौसा और लौसा का गुनन फल क्या होगा भाई सबसे पहले तो इस दोनों संख्याओं का मौसा निकालना परेगा हमको उसके बाद लौसा निकालना परेगा फिर गुनन फल हमको निकालना परेगा ठीक है? तो करते क्या है ना भाई जब हम लोग को पता है क्या होता है? कि दो संख्याओं का जब हम लोग को मलते हैं यह A है यह मलते B है हम लोग को जब A और B पता रहता है तो हम लोग जानते हैं कि LCM और गुनने HCF होता है मतलब दोनों का गुनन फल जो है इस LCM और SCF के गुनारफल के बराबर होता है पढ़े है ना सुत्र फर्मूला तो ए गुने B बराबर LCM गुने SCF इस दोनों को गुनार करते हो वही एंसर हो जाएगा भाई तो एक नब्बे पर डबल जीरो एक सुनब्बे पर डबल जीरो अप्सन नमबर D जीरो है ठीक है काफी सिंपल था चले नेक्स्ट कोस्टन नेक्स्ट कोस्टन है पांच नमबर बिर्ताकार पथ पर तीन धाबक एक ही अस्थान से दोर्णा पर्रम करते है तो एक चकर लगाने में करमसा एक घंटे तीन घंटे तथा पांच घंटे समय लगता है तो तीनों को प्रस्थान बिंदू पर पुना जैसी इस तरह के प्रस्थान पूछा जागे ना भाई तो एक तीन पांच का LCM निकाल दो ठीक है कहा निकालना LCM LCM मतलब लॉस ठीक है क्या होगा 15 घंटे अप्शन नमर्डी इस दर राइट ठीक है चलिए नेक्स पोर्शन बहुपद 4X स्कार मैनस 4X प्लस 1 के मूलो का गुनान फॉल तो पता है न ये कौन सा बहुपद है भाई ये है आपका दुग हात बहुपद क्या है दुग हात बहुपद है न दुग हात बहुपद तो दुग हात बहुपद का जो गुनानों मूलो मूल जो होते हैं मालो के अलफा और बीटा तो अलफा इन टू बीटा क्या होता है C अपॉन A C अपॉन A यहाँ पे कौन सा जीरो सोरी 1 अपॉन चार, option number C, the right होगा ना, छेक option number C चले next question, साथ number कहा गिया है कि यदि दिखात बहुपद QX बराबर X square minus X plus 4 के सुनिया का alpha बीटा है, तो alpha plus beta 5 minus B upon A तो minus तो पहले से लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे देखो, यह AX square minus BX plus C, है ना, यही चीज़ नहीं है, तो minus B के जगा पे क्या है, माइनस 1 मतलब B के जगाप minus 1 तो minus, minus 1 A के जगाप 1, तो यह माइनस माइनस पलस एक बटा एक, option number C देखो, यहाँ पे काफी सारी चाहत गल्दी करते है ठीक है, इसलिए सोच समझ के यह minus B upon जो A होता है alpha plus beta, मालो alpha plus beta का होता minus B upon A होता है न, alpha plus beta minus B upon A जी विल्कुल होता है ठीक है, तो minus B B का मान यहाँ पे का है minus में न, तो minus पहले से लगा हुआ यह, इसको रखेंगे, फिर minus यहाँ पे 1 रखेंगे, ठीक है और एक के जगर पे जो रहेगा, सो रिखेंगे माइनस माइनस प्रास पर नमर C next question यदि PX बराबर X square minus 3X minus 4 हो, तो PX का एक सुनियक होगा काफी सधारन question से भाई इसमें कौन सा ऐसा मान देंगे जो चारो option में से, जो 0 इसके बराबर हो जाएगा, 0 है न, इसमें X का भाईलू क्या क्या रखेंगे हम, कि 0 हा जाएगा एक सुनियक में इस चारो option में से कोई एक ही option से होगा, ति ये option number D is the 4, 4 क्या होगा यहाँ पर right हो जाएगा, इसका आप लोग गुरणखन भी निकाल सकतो, जो 2 सुनियक होंगे द्विखाद पर उपद है, जदा जदा धिक्तम कितने सुनियक, दो सुनियक, वो इसमें से एक चार होगा, फिक से, चलिए next question, यदि यूगपत समिकरन निकाय का कोई हल नहीं, यूगपत समिकरन मतलब दो चरवाले रखीक समिकरन की यहां पर जिसका कोई हल नहीं होता है, तो वो समिकरन निकाय है, हम लोग क्या बोलते हैं, मैं देखो कोई हल नहीं होने का जो सर्थ है, वो क्या है, बताओ, कोई हल नहीं होती, इसका मतलब समानतर हल है, क्या है, समानतर समानतर रेखाई है वो समानतर रेखाई का हम लोग क्या बोलते हैं यहां पर बीरोधी और आश्री तो बोलते हैं आश्री तो हम लोग उसको बोलते हैं क्या बोलते हैं उसको अनंत हल वाले को आश्री तो बोलते हैं ठीक तो यहां पर हो जाएगा यह बीरोधी समीकरण क्या कोई हल नहीं होने का सुत्र पता है आप लोग को कोई हल नहीं होने का क्या यहां पर समीकर्ण यूंग का सुत्र है बतला से कंडीशन है यह सर्थ है वह आपका एवन बटा यह टू बराबर होना चाहिए आपका भी वन फॉन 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 यह नहीं चाहिए न तो देख लेते हम लोग यहां पर पांच अपन एक पी अपन टू ठीक है तब क्या रखेंगे पी का भैलू कि 5 अपन एक आ जाएका तो यह पता ही यह दस रखेंगे या फिर क्रोस मॉल्टिप्लेकर्शन कर दो यहां पर पांस दूने दस वराबर पी तो पी का मांद दस अप्सान नमबर डी इस दर राइट दस का ठीक है याद रखेंगा नेक्स्ट कोसर जो हाथ समीकरन एक्स स्क्वाइर मैनस फैब एक्स प्लस अगर डीक अभ्यलो जीरू से बरा आता है तो वास्तविक और समान है अगर अगर दीक अभ्यलो ले से जो अट वह वास्त वीक है नहीं देख लेते हैं बी कमान यहाँ पर मैंश पांच का स्कॉरत पचीस डाइट लिकित हो मैं मैं एक एक ओन्षन को योज़ीन हाथ और या माइनस चाली अरे अरे माइनस 15 आ गया मतलब लेस देन जीरो है यह वहला सर्थ है इसका मतलब वास्तिविक नहीं यह उप्शन नमबर कि सी इस दर राइट ठीक है चलिए नेक्स्ट कोश्चन अच्छा लग रहा है ना बताना कॉमेंट में है ना काफी सारे कोश्चन समलो लेकर आएंगे विडियो को सीर जरूर कर देना जुखात समीकरन टू एक सस्कुराइर माइनस 5 एक माइनस 3 वराबर 0 का एक मूल होगा जैसी इस तरह के प्रस्चन पूचा बाद जाता है ना और बाद 0 आता है यही नहीं है चलिए तो रखो मान और ओप्टेन नमर सी दरा एक तीन रखने से यहां पे देखो न यहां पे क्या होगा दो गुने तीन को स्कुएर मैनस 5 गुने 3 मैनस 3 तो दो तीन दूनी 3 दिया नौ दूनी अठार मैनस 15 मैनस 3 रियर जीर जीर आ गया ना अप्शन नमबर सी दराइटीन नेक्स कोर्शन एपी दो साथ बारो डायज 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 का दसमा पद हुगा जैसी दसमा पद पूचा जाएगा ना भाई एटेन तो हम को लिखागा एपलस नाइन डी एकमान दो नौक अनौक अनौक अनौ अडी कमान यहां पर साथ में से दुगहटा हो ता पांच यही ना आ गया दू पलस फोटी फाइव अरे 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 फोटी सेभन देखो जब भी मैं इस तरह के प्रस्ण पढ़ाता हूं मतलब बताता हूं आप सब यह को एपी का समांतर स्रेने का तो मतलब काफी सांदार तरीके समलोग बढ़े हैं ना ज यहां पर पर्थम एक हजार धन पुर्णांकों का योग जैसी इस तरह का प्रस्ण पुछांद यहाँ आगउने एक हजार पुलास वह ना बटा ट्टू और कितना सिम्पल है भाई देखो न यह एक हजार है ना अगुने एक हजार एक हबटा टू तो यह पांस हो जाएगा यह पांसो और यह फिर यह पांसो अफसर नवार एक दरेट क्या हो जगा चोदा का एक काफी सिम्पल है यह सुत्र है पता एन इन टू एन पलस वन बैट टू यहीं नहीं है यह समांतर से नहीं में पढ़ाया जाता है ठीक है चलो नेक्स कूर्शन यह खिए एपी का सारवंतर पाँज है ठीक है तो टी अथारा मैनस टीजयर का मान होगा कितना सिम्पल है भाई ती-एठारा मतलब बताओ जल्दी से यह पलस 17वादी होगा कि नहीं इसका मतलब एपलस 12 वादी होगा कि नहीं बिलकुल होगा अरे एस से एक गुली मारो 17 ग माइनस बारा गुने पांच क्योंकि डी का भैलू ये पांच है ना तो सत्रा पंचे पचास सी माइनस साथ बराबर कितना पचीज इस दर राइट ऑप्सन नमबर सी इस दर राइट ठीक है चले नेक्स कोर्शन सोलन नमबर भाई देखो तिर्भूज अबिसी समरूप तिर्भूज यहां पर दिया गया है डी एफ ठीक है बीसी अनुपात एफ एरिया जैसी एरिया पूछ दिया जाए ना भाई जब सी एरिया पूछा जाए और भूजाय का अनुपात दिया जाएगा ना जब आपको बीसी अपॉन एफ का अनुपात दिया है जैसी एरिया आफ तिर्भूज एबीसी में कोई संख्या जैसे एबीसी में एबी रहे या बीसी रहे या फिर एसी रहे एरिया ओफ तिर्भूज डी एफ है ना अगर यह दोनों समरूप है इसमें देखेंगे कौन सा इरिया आप यहां पर क्या है तिर्भुष डीएफ जैसी यह पुछ दिया जाए तो हमको कुछ नहीं करना साथ हड़ना का स्क्वाइर कर देना है तो साथ सकते उन्चा सानौन में घ्यासी और आप्छान इस माणन तर भी सी एक माप होगी ठीक है डी समान अंतर भी सी है चार है तेन है अरे हैरे क्या होगा बताँ जल्दी से क्या होगा अको निकाला क्या है ऑन सिसके माप ना इसका माप निकालना है न हमको चलो निकालो BC upon DE तो निकालेंगे हम लोग बताओ जल्दी से क्या क्या निकालेंगे जल्दी से बताओ BC upon DE अगर हम लोग करते हैं यह देखो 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 देख लो देख लो ठीक है तो यह बरा बता छोटा यह हम लोग करेंगे एक तो यहं पर हमको करना क्या है ना तो को 2002 अपर अगर करते हैं आप दी मतले या इडी यह हमको करना पराएगा पर इसे अपर만 यहीय ए मतलब है 15 अब आप rubbishat का ना सफिел इस यहमान कितनाilot 20 3 है नहीं और यह एक्स ए इका आइकल सथ undertaken कि इधर लेखे आजो इसको तीयों जगा टू एक्स बराबर बारत एक्स कमान छे है ना ओप्शन नमबर सी दरेक्ट तरहे नक्स कोश्चर रे यह तो बहुत सिंपल है यदि एल एम एल समानंतर है एम के ठीक है समानंतर है यह दोनों रेखा है इसका मान दिया गया थे ब्लस पर जहां मों को रहे जुँर को पता है न यह दोनों का मान कितना हाँ अधाहो दूनों को जोड़ दो है समझ बाद होता है कि नीए बताओ दोनों को जोड़ दो 180 degree के बराबर 5D पलस 70 बराबर 180 इसको इधर लेके आजाओ तो 5D बराबर कितना 180 में 110 तो D का हमार कितना हो जाएगा D का भैलू कितना हो जाएगा 110 बटा 5 ते 22 degree कितना हो जाएगा डी का भाइलू 22 डी अप्शन नमबर ए क्या होजएगा ए ठीक है चले नेक्स कोश्चन वह रेखा जो बिरित से एक और केबल एक ही बिंदू पर मिलती है उसको हम लोग क्या भोलते है भाई असपर्स रेखा एक ही बिंदू पर असपर्स करते है वो असपर्स रेखा छेदक रेखा नहीं होगा बिरित है तो बिरित जैसी जाएगा धोनों से जाएगा तिरिजा भी धोनों से जाएगा आप्सर अमबर सी कित्र में दिखाया गए क्या A B पलस B D बराबर A C पलस C D है हाँ या ना A B पलस B D ठीक है A B पलस A B और ये B D तो A C क्यों नहीं होगा बिल्कुल बिल्कुल ये मद बिंदू का काम करेगा ना ये और ये बराबर हो जाएगा ठीक है क्योंकि बिरित है तो ये हो हाँ येस नेक्स कोस्टन दो समरूप तिर्भुजों के परिमाप जैसी परिमाप पुझ दे दिया गए ना 40 बटा कितना है यहाँ पर 50 तो पहले और दूसरे तिर्भुजों के छेतर फलों कानुपाद क्या होगा परिमाप यहाँ पहना तो यही होगा आपका छेतर फलों कानुपाद ठीक है क्या होगा अभी पता चल जाएगा आप लोग को ठीक है इसका क्या होगा ना जो होगा यह परिमाप चार गुने भुझ आप लोग को पता ही है कि समरूप तिर्भुज तो सबसे पहले तो हम लोग को भुझा निकलना परेगा जब परिमाप दिया गया है तो 40 बटा क्योंकि पता ही थिरिगू ने भुझा चाये गाट जाएगा ठीक है तो चार बटा पांच का हम लोग को पता है के जब भुझा ओन हम लोग को पता है चल गया tau तो थिर्भुजू का निपास जो हताव वह वह कि बराबर हो जाती है तो चार्चों के 16 बटा पांच है 25 तो 16 पर्म 25 अप्शन नमबर D is the right ठीक है चलिए लास्ट कोशन से यहां का दिये गए चित्र में ओ केंद्रवाले ब्रित पे टीपी और टीक्यू ठीक है टीपी और टीक्यू दोस्पर्स रेखा इस तरह है कि कोन पीओ क्यू वराबर 110 दिगे तो पीटीक्यू इसका मान बताना है कोन पीटीक्यू यह चीज आप लोगों को पता होगा एक चीज यहां स पीटीक्यू ठीक है कोन पीटीक्यू हमको यह निकालनी है पीटीक्यू यह हमको पता है यहां पे 110 डिग्री है तो हम लोगों को पता होता है यह कौन जो होता है इसका क्या होता है यहां पे तो दोस्तों इसका जो मान हो जाएगा यह पीटीक्यू का वो हो जाएगा 70 डिग प्रस्ट में पूछा जाता है तिर्भूज वाले कोशन्स ठीक है इसका 70 डिगरी एंसर हो जाएगा यहां पे तो दोस्तों यहां पे हम लोग वने टोटल 22 कोशन्स किया है इसके आने वाले पार्ट में हम लोग 25 से आगे कोशन्स करेंगे उम्मिद करते हैं के माध्यम साप्रों को काफी सारी जन करें मिला होगा चलिए मिलते हम लोग नेक्ट वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को ठीक है वीडियो के डिसक्राप्स आपको लिंक मिल जाएगा जाकर प्रैक्टिस से जरूर कीजे